ये सामने आयुर्वेदिक डिस्पेंसरी है।
यदि कोई प्रेगनेंसी प्रेगनेंट रिलेटेड है, उसको डिलीवरी का टाइम है, यहाँ कोई ऐसा साधन नहीं है, ना कोई सड़क है ढंग की। पंद्रह साल से गांव में बस नहीं आ रही। पिछले पंद्रह बीस दिन से पानी बिल्कुल नहीं आ रहा था। यहाँ से बारह आदमी ख़त्म हो गए कोरोना की वजह से।
बीड़ी भांगले पे पीने वाले सारे यहाँ बैठे रहते हैं।
मंदिर पे जो भी महिलाएं आती हैं उनको भी असुरक्षित महसूस होता है कि भाई इधर से आने में अंधेरा है।
नमस्कार, मैं रिया और आप देख रहे हैं Jhalko Delhi. इस वक्त मौजूद है हम लोग Rasulpur गांव में, जहां पर एक तरफ आप तस्वीरें देखते हैं कि जो ग्रामीण अ, कह सकते हैं कि गांव होते हैं वहां के हालात काफ़ी पिछड़े होते हैं। लेकिन अभी जैसे कि दिल्ली में हम मौजूद हैं, दिल्ली के ये शहर हैं जहां पर कुछ गांव होते हैं, लेकिन अगर आप यहाँ की भी हालत देखेंगे तो आपको बदतर ही दिखाई देती है। कितने सालों से आप इस गाँव में रह रहे हैं?
मैं पैंतालीस साल से हूँ, पैंतालीस साल मेरा जन्म है। उससे पहले हमारे पिताजी है, मतलब पूरा हमारा परिवार बैकग्राउंड सारा Rasulpur गांव से ही है।
हम्म। अच्छा, यहाँ पे आपने बताया कितनी डेयरियाँ हैं यहाँ पे?
यहाँ कई डेयरिया है, मेन डेयरी आपके सामने है, इसका सामना आपके सामने देख लीजिए, ये गोबर आ रहा है इस टाइम भी, ये करके इसकी कंप्लेंट भी दो तीन बार पहले कंप्लेंट भी हुई, इसका चलान भी हुआ है, लेकिन इसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होती।
हम्म। हम्म। अच्छा, कंप्लेन आप लोगों ने कहाँ पे दर्ज करवाई?
हाँ, कंप्लेंट कराई है, ये एमसीडी के जरिए इसका एसडीएम कंझावला उन्होंने चलान भी कर रखा है इनका पिछली बार।
अच्छा, वैसे डेयरियाँ बनाई जा सकती हैं क्या गांव में? अभी
नहीं, डेयरी नहीं बना सकते कोई, नहीं बना सकते।
नहीं बना सकते। अच्छा, आपसी बातचीत के जरिए आप लोग नहीं सुलझा पाते हैं ये सुलझा?
नहीं हो सकता मैडम, ये जब तक कानूनी कार्रवाई नहीं होगी ये नहीं समझेंगे कुछ।
क्या कहते हैं लोग, मतलब आप बात करते हैं कि इतना गंदा आता है, पानी जम जाता है, निकल नहीं पाता है।
वो वो उस टाइम पे देखिए आपके सामने ये आ रहा है, उसके सामने जब बोलते हैं हम कहते हैं नहीं हमारा कुछ नहीं है, गोबर वगैरह कुछ नहीं आता, उस टाइम मना कर देते।
हम्म।
उसके सामने भी आपके सामने करंट अभी देख लीजिए आ रहा है पानी, अभी वो उन्होंने चला रखा है, उन्हीं का चला, ये समरसेबल का है
हम्म। जी। अच्छा, आप बता रहे हैं कि तीन चार डेयरियाँ हैं गांव में लगभग।
हाँ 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 हाँ, कई डेयरिया है, कई ने अपना घरों में रख रखे हैं, वो तो एक दो कोई ज़्यादा नहीं होता, पर मेन इन डेयरियों से प्रॉब्लम आ रही है। ये देख लीजिए आपके सामने गोबर रखा हुआ कितना।
अच्छा, क्या समस्या होती है वैसे गोबर से और जो पानी जम जाता है इनसे क्या क्या दिक्कतें आती हैं आपको?
हाँ, इससे एक तो हमारा जो ये माता मंदिर है आस्था का, ये हमारा धार्मिक स्थल है, हमारे Rasulpur का सबसे पुराना और सबसे ज़्यादा हम इसको मानते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इसके अंदर इतनी गंदगी आ चुकी है, यहाँ पे हमने हमारे साथियों ने एक समिति बना रखी है और इसको साफ़ सुथरा रखने के लिए घूमने का कोई साधन है, कोई यहाँ कोई जागरण वगैरह भंडारा वगैरह जो करते हैं उसमें बड़ी दिक्कत है, बदबू बदबू रहती है यहाँ पे। हाँ, और उसके अंदर ये मच्छी ये जो मच्छर वगैरह होते हैं काफ़ी, इससे गंदगी फैलती है।
जी, डेयरी की वजह से। हम्म हम्म।
मेरी बस्ती में, मैं हरिजन बस्ती का अध्यक्ष हूँ, पंद्रह पंद्रह दिन तक पानी नहीं आ रहा, गर्मी के सीज़न में खासकर। मैंने एमएलए, एमपी, जितने भी मतलब हायर अथॉरिटी है, पंद्रह बार ईमेल किया है, लेकिन उसका रेस्पॉन्स आज तक कोई नहीं मिला है। अभी ये बारिश हो गई है, इस बारिश की वजह से पानी अभी आ रहा है, लेकिन ज़रूरत जब थी पंद्रह पंद्रह दिन तक कोरोना के टाइम में, अब बोलता है कि वो टैंकर ले आओ, उसको कैसे कलेक्शन करेंगे?
हम्म
तो ये एक किस्म से एक, एक दूसरे के ऊपर थोपने वाली बातें हैं। पिछले पंद्रह बीस दिन से पानी बिल्कुल नहीं आ रहा था। एक दूसरे से हम लेकर के अपना काम चला रहे थे।
जी।
खारे पानी से या किसी के पास में गांव में अंदर जा कर के पानी ले आए तो उससे काम चलता था। महिलाओं के लिए स्वच्छता के नाम पर कोई भी सुविधा नहीं है।
हम्म हम्म।
कम से कम दो किलोमीटर जाना पड़ता है। यदि कोई प्रेगनेंसी प्रेगनेंट रिलेटेड है, उसको डिलीवरी का टाइम है, यहाँ कोई ऐसा साधन नहीं है, ना कोई सड़क है ढंग की। पंद्रह साल से गांव में बस नहीं आ रही। डी टी नौ सौ चौदह का रूट है, लेकिन पिछले पंद्रह साल से वो बंद है। हमने कई बार गांव के लोगों ने मिलकर के ये रिपोर्ट भी की है कि हमारे लिए ट्रांसपोर्ट का कुछ साधन होना चाहिए, लेकिन उसके भी ऊपर कोई सुनवाई नहीं हो रही।
मतलब आप लोग इमरजेंसी होती है तो अभी कैसे जाते हैं आप लोग खुद का?
हम यहाँ से रानीखेड़ा का मतलब डेढ़ पौने दो किलोमीटर है स्टैंड, उससे बाई फुट या अपने व्हीकल से या किसी दूसरे से सहायता लेकर के जाते हैं।
हम्म। जी, और कब से हो गया ये सब होते हुए, कितना टाइम हो चुका?
ये तो पंद्रह साल से होगा मैडम।
पंद्रह साल हो गए हैं आप।
हाँ, ट्रांसपोर्ट का मतलब पंद्रह साल से कोई भी साधन नहीं है,
अच्छा, और गांव में वैसे कोई महिलाओं को लेकर या फिर आम जनता को लेकर कोई अस्पताल या छोटी सी डिस्पेंसरी या ऐसा कुछ भी नहीं है?
ऐसा कुछ नहीं है। डिस्पेंसरी नहीं है, छोटा अस्पताल नहीं है, सारा डिपेंड करते हैं रानीखेड़ा पर। धार्मिक स्थान का प्रदूषित करना एक आम बात हो गई है।
हम्म हम्म हम्म।
हमारे जितने मंदिर हैं, ये इस माता के मंदिर का बहुत ही ज़्यादा आस्था है गांव की, जिसके द्वारा इस गांव में कोरोना तो हुआ है, लेकिन वो जो चीज़ें होती हैं, अभी कोई डेथ होगी या कोई इस प्रकार की बातें होगी, वो भगवान की दया से इसकी आशीर्वाद की वजह से यहाँ ऐसा कोई एक्शन नहीं हुआ।
हम्म हम्म।
यहाँ से बारह आदमी ख़त्म हो गए कोरोना की वजह से। गांव के बच्चों के लिए, वृद्ध आदमियों के लिए पार्क नहीं है।
समस्या यही है जी, ये गोबर का कूड़ा वगैरह आता है और बस यही।
तो मतलब कैसे बारिश होती है तो क्या होता है, मतलब गोबर का पानी होता होगा ज़्यादा, बदबू आती होगी?
तालाब में बदबू वगैरह हो जाती है, मच्छर वगैरह हो जाते हैं, इस वजह से ही थोड़ा इसका समाधान हो जाए तो अच्छा है।
हम्म। अभी जैसा सर ये बता रहे हैं कि यहाँ पर कोई पार्क भी नहीं है और जब बारिश होती है तो ये पानी मंदिर की सीढ़ियों तक पहुँच जाता है।
मंदिर की सीढ़ियों तक, मंदिर की सीढ़ियों तक आ जाता पानी।
हम्म हम्म।
इस पे भी हम खुद हमने ट्रस्ट बनाई हुई है, जैसे हम हैं भाई है तो हम क्या करते हैं, अपना इंजन या ट्यूबवेल मोटर वगैरह रख के पानी को खुद निकालते हैं।
हम्म। हम्म।
यहाँ मंदिर तक आना भी मुश्किल हो जाता है। पानी है यहाँ, इधर से जैसे डेयरी है उनका भी पानी आता है, वो आप उधर से भी आ ही रहा है पानी। तो मतलब मंदिर का ऐसी स्थिति हो जाती है, यहाँ पूजा के लिए कोई नहीं आ सकता। दूसरा, इस जो ये तालाब है इसकी मान्यता है यहाँ पे, इसकी मान्यता ये है कि अगर मंदिर में जो जोत लगाने आते हैं यहाँ मिट्टी निकालते हैं, तो ये गंदा पानी होने की वजह से, इतना गंदा होने की वजह से यहाँ वो सब बंद हो चुका है।
हम्म। जी।
इसकी मान्यता है ये मिट्टी निकालने की।
जैसे हम निकालते हैं मिट्टी वगैरह तो उसकी मान्यता ये बहुत पहले है।
जी जी। कितने कितने सालों पुरानी मान्यता है?
ये जो हमारा छोटा मंदिर है ये हम बाई बर्थ से ही देख रहे हैं मंदिर को।
हम्म हम्म।
मैं चालीस साल का हो चुका है, मतलब जब से मंदिर देख रहे हैं। दस साल से ऊपर हमने ये मंदिर बनाया था, ट्रस्ट बना के हमने ये मंदिर दस साल से ऊपर इसको हो गया बनाए।
हम्म।
अब यहाँ पर इसकी जैसे हम भी जो भी ट्रस्टी हैं पाँच दस जने हैं, हम इसकी साफ़ सफाई के लिए हम खुद ही अपने आप अपने बलबूते पे जो कुछ कर रहे हैं वो सब कर रहे हैं। हमने निगम पार्षद को, एमएलए को, सबको लेटर लिखे हुए हैं, बीडीओ को लेटर लिखे हुए हैं। ये देखो साइन भी करवा के कम से कम सौ आदमियों के साइन होंगे।
हम्म हम्म हम्म।
ये देखिए कम से कम सौ आदमियों के साइन होंगे। ये सब हमने उनको दिए हुए हैं। अब हमारे यहाँ से एक तो नक्काशी की जाए इस पानी की, ये सिग्नेचर है सबके, ये सबके कम से कम सौ आदमियों के सिग्नेचर इस पे किए हुए, बाकायदा नाम और नंबर के साथ। ये ना हो कि कोई फ्रॉड कर रहा है कि भैया ऐसे ही सिग्नेचर कर दिए, नंबर के साथ हमने दिया हुआ है ये सब, ठीक है।
जी, कितना समय हो गया आपको ये डाले हुए कंप्लेंट?
ये मैंने 2019 तीन नौ दो हज़ार उन्नीस को दिए थे ये।
अच्छा, 2019 से 21 हो गया।
अभी 2019 से अब तक कोई यहाँ कोई नहीं आया है, ठीक है।
जी।
यहाँ से नाला है ये दो तीन मतलब आधा किलोमीटर लगा लो, इतना हमने यहाँ से रास्ता भी आठ फुट का हमने बोला हुआ है।
हम्म।
अगर आप यहाँ से एक नाला दबा के उधर ड्रेन है, उस ड्रेन तक ये पानी पहुँचा दो ताकि यहाँ साफ सफाई हो जाए, हम अच्छा पानी भर के साफ अच्छे से रह जाए, पार्क टाइप में बना लेंगे हम अपने।
हम्म हम्म हम्म।
यहाँ पर ये दीवार टूटी हुई थी, यह हमने अपने पैसों से की है। एमएलए को भी हमने लिखा है, सब कह रहे हैं कि हमारे पास बजट नहीं है, हम ये नहीं करेंगे। हमने जितना भी अपनी ट्रस्ट का जो पैसा आता है उसी से ये सब जितना भी कर रखा है हम उसी से कर रखा है सारा
जी, मतलब मंदिर आप कह रहे हैं कि मंदिर भी आपने बनाई है, जो दीवार टूट गई थी वो भी आप लोगों ने,
मंदिर। हाँ, गांव ने मंदिर गांव में ट्रस्ट बना के गांव ने मंदिर में चंदा दे के मंदिर अपने आप बनाया है वो है।
उसको भी आप लोगों ने।
दीवार हमने खुद की है ये, मतलब है इधर सारी सरकारी है वो है मंदिर की, मतलब मंदिर की जगह है ये, लेकिन सरकार ने अपने अंडर में लेके ये तालाब की ये पहले नक्काशी की सारा वो किया था, जब इसमें गंदा पानी नहीं था, लेकिन अब ये नालियों का पानी आने लगा, उसके बाद से ये बहुत ही गंदा।
हम्म हम्म
ये मच्छर इतने होते हैं यहाँ पे, देखो आप, मतलब मच्छर यहाँ पे पंडित जी हमारे रहते हैं, सांप घर में दो बजे तीन बजे सांप भी जा चुके हैं उनके घर में।
हम्म हम्म। अच्छा, ये पहले से ही मतलब निकासी क्या पहले से ही नहीं है यहाँ पे? जो नालियाँ होती हैं उसकी निकासी का रिसाव पहले कैसे होता था?
ये मैडम शुरू से क्या था, पहले पानी बहुत कम आता था यहाँ पे।
हाँ।
अब ये जब से ये पूरे तालाब का, पूरे गांव का जो है पानी इसके अंदर आ गया, अब कोई इस गांव से बाहर कोई निकासी नहीं है।
अच्छा, और पहले कहाँ जाया करता था पानी?
पहले यहीं पे आता था, पहले मतलब पहले इस पे नहीं आता था, पहले वो दूसरे वाला जो तालाब होता था
पहले
हाँ हाँ।
उसके ज़रिए कम आता था पानी।
अच्छा, मतलब उसमें चला जाता था तो यहाँ पे कम पानी जाता था।
हाँ हाँ कम आता था यहाँ पे, बहुत ही कम होता था ये
नहीं ऐसा
हम्म
वो, लेकिन वैसे गंदा पानी नहीं आता था।
पहले जैसे गांव में पानी की भी कमी होती थी, पहले वैसे नहीं था, पानी भी कम गिरता था। अब तो क्या है, समरसीबल लगा रखी है, डेयरियाँ चल रही है, तो डेयरियों में मतलब ऐसा है गोबर को कोई उठा के कहीं नहीं डालता, वो सीधा इसमें मतलब पाइप लगाते हैं और नाली में बहा देते हैं, वो सारा वो यहीं आ रहा है।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, वैसे ये कित, कित, कितना गहरा हो गया होगा अभी ये?
ये कम से कम पंद्रह फीट से भी ज़्यादा गहरा है।
तो इसके अंदर अभी कोई मतलब रात में कोई बच्चा या कोई जानवर ऐसा कुछ होता है क्या?
नहीं, बच्चा गिर सकता है, जानवर भी आ जाए कहीं से भी वो हो सकता है। अभी हम बहुत सेफ्टी रखते हैं हमारे, ये देखो हमने ये सीढ़ियाँ भी लगा रखी है, मतलब बच्चे के भाई कहीं इधर ना जाए बच्चा।
हम्म, हम्म।
यहाँ पे सीढ़ियाँ बनी हुई है नीचे जाने के लिए था रास्ता भैया अंदर मिट्टी वगैरह निकालने के लिए वो सारा वो था, लेकिन अब पानी इतना गंदा, इसमें कोई भी मतलब जोत लगाने जैसे माता मंदिर पर आते हैं तो इसमें मिट्टी अब कोई नहीं डालता। अब इतने गंदे पानी में कौन हाथ डालेगा इसमें।
जी। अच्छा, इतने बड़े गांव में आप बताइए, इतने बड़े गांव में यहाँ पर लाइट है क्या?
लाइट जो केवल इन खम्भों में है, बस इन खम्भों में किसी में लाइट नहीं है।
आती है? पूरी सड़क ऐसी रहती है
ये
वही सड़क ऐसे
सुनसान?
बिल्कुल ब्लैक स्पॉट आप देख लो, लाइट लगी भी नहीं हुई है इधर।
रहती है अंधेरे में, सारे रात को बैठे रहते हैं इधर सब, बीड़ी भांगले पे पीने वाले सारे यहाँ बैठे रहते हैं पर रात में।
नशा भी करते हैं लोग यहाँ पे रात में?
यहाँ पे नशे के लिए दीवार पे है ना पूरे, जैसे नाइट में अभी लाइट है नहीं, किसी भी आप खंबे पे देख लो कोई भी स्ट्रीट लाइट नहीं है इस पे।
हम्म,
और यहाँ पे क्या है, शाम को है ना आवारा बच्चे जैसे वो सिगरेट बीड़ी दारू पीने वाले यहाँ पे बैठे रहते हैं।
हम्म,
मंदिर पे जो भी महिलाएं आती हैं उनको भी असुरक्षित महसूस होता है कि भाई इधर से आने में अंधेरा है, ना कोई लाइट की सुविधा है। शाम को थोड़ा बहुत आ जाती है महिला, कीर्तन वगैरह करती हैं यहाँ पे मंदिर पे, लेकिन वो डरती हैं रात को आने से कि भाई कभी यहाँ कुछ अनहोनी ना हो जाए। हम।
मैडम ये सामने आपके सामने देखिए, इसके अंदर ये पोल टूटा हुआ है। ये एक साल से ऐसे लगाया, वो डीसी वाले जो है, टाटा पावर वाले जो हैं, ये सीढ़ी लगा के चले गए सपोर्ट के लिए।
हम्म।
यहाँ भी कोई एक्सीडेंट हो सकता है, उसके बार बार में हम रिक्वायरमेंट कर रहे हैं, लेकिन आज तक वो पोल नहीं, उन्होंने ठीक नहीं किया उन्होंने, ना पोल लगाया, कोई भी हादसा हो सकता है यहाँ पर आने जाने के लिए।
सर, जैसा अभी मतलब इन, इन्होंने बताया कि लाइट भी नहीं रहती है खंभों पे यहाँ पे, और महिलाएं भी काफ़ी असुरक्षित महसूस करती हैं। साथ में जैसा आप बता रहे हैं कि तालाब का पानी भी कभी सड़कों पर आ जाता है, कभी मंदिर के आगे आ जाता है। साफ सफाई होती है क्या यहाँ पे?
नहीं, सफाई की कोई सुविधा नहीं मैडम।
सफाई कोई सुविधा नहीं है?
नहीं, यहाँ कोई ऐसा वो मतलब गवर्नमेंट की तरफ से कोई कर्मचारी नहीं आता है। बोलते रहते हैं जब भी कोई नहीं आ पाता। पार्षद को कई बार बोला है तो कोई भेज के आते ही।
हम्म। कौन है आपके पार्षद, कौन है?
ये जयेंद्र डबास। हाँ जी, हाँ जी।
जयेंद्र डबास। कितना समय हो गया इनके कार्यकाल को यहाँ पे?
तीन चार साल हो गए, तीन चार साल।
लास्ट छः महीने हो साढ़े चार हुआ,
साढ़े चार।
साढ़े साढ़े हाँ चार साल।
हाँ चार साल अप्रैल में वो हो जाएंगे, पाँच साल हो जाएंगे।
हाँ हाँ।
जी।
तो इसके बारे में कई बार बोलना है पर उसको ज़्यादा सीरियस लेते नहीं। दीवार के बारे में वही टोल करने वाली बात, उनका काम है, ये उनका काम है, एम एल ए का काम है, करता कोई कुछ है नहीं। ये।
अच्छा, गांव में, गांव में कितनी संख्या होगी वैसे, लोगों की कितनी संख्या होगी लगभग?
मैडम गांव में जो रजिस्टर्ड पोल जो है वो दो हज़ार से ज़्यादा हैं।
दो हज़ार से ज़्यादा है।
जी, मैं भी इसी गांव का निवासी हूँ और मैं भी जो माता मंदिर कालका की जो समिति है उसका एक मेंबर हूँ।
जी।
तो मैंने पर्सनली जो हमारे काउंसलर साहब हैं उनको बहुत बार कॉल करके बोल दिया है कि यहाँ पे साफ़ सफाई नहीं हो रही है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो वो बोलते ठीक है हम किसी को भेजेंगे। वो एक दिन आएगा दरवाजे के सामने से झाड़ू मार के चला जाएगा मंदिर के, दोबारा आएगा नहीं। और जो ये पोल टूटा हुआ आपने देखा है, इसके पिछले दिवाली से मैं खुद अपनी रजिस्टर्ड मेल से मेल कर रहा हूँ एन डी पी एल को।
हम्म,
उनका एक ही सजेशन होता है कि सर ये पानी के अंदर भरा हुआ है, इसे जो पोल है पानी के अंदर है, हम इसको ठीक नहीं कर पाएंगे। तो हमने उनको रिटर्न में जेई साहब को भी, उनको भी मैंने बोला है कि आप इस पोल को छोड़ के जो वायर है इसको दूसरे कनेक्शन पे, मतलब दूसरे पोल पे ट्रांसफ़र कर दीजिए।
तो बोलते ठीक है, फिर बोलते कि लॉकडाउन लग गया है, मेंबर नहीं है हमारे पास, और इसके सजेशन के लिए उनके पास कोई जवाब नहीं होता।
अच्छा, ये जो आप बता रहे हैं कि वो एक दिन भेजते हैं, फिर कितना टाइम हो जाता है?
वो तो जब हम कॉल करते हैं वो तभी उसके दो दिन के अंदर या एक दो दिन के अंदर ऐसे भेज के
मतलब
हाँ।
और बस बंदा आएगा और वो जो जो एमसीडी का मेंबर आएगा हम उनसे पूछते हैं कि भाई आपकी परमानेंट ड्यूटी है यहाँ पे, वो बोलते हैं नहीं जी हमारी तो परमानेंट ड्यूटी है ही नहीं यहाँ पे, हम लोग तो ऐसे भेजा है हमारे सुपरवाइज़र ने और हम लोग यहाँ पे झाड़ू मारने आ गए।
कंटिन्यू कोई नहीं आता।
तो हम लोग भी उनको कुछ बोल नहीं सकते, ना उनसे कांटेक्ट कर सकते। अब ये देखिए एमसीडी की गाड़ियाँ यहाँ से डेली आती जाती हैं, लेकिन ये जो डस्टबिन है ये हम लोग पर्सनली बोल के खाली करवाते हैं,
हम्म। अच्छा, गाड़ियाँ आती है लेकिन वो उठाती नहीं है कूड़े को।
उठाती नहीं है। उनको जब हम लोग बोलते हैं तब भी, भी वो पर्सनली उनको बोलते हैं कि अब गाड़ी में जगह नहीं है, अगले चक्कर में आएंगे तो हम खाली करके लेके जाएंगे।
हम्म।
अगर उनको याद रह गया तो खाली कर दिया, नहीं तो फिर एक हफ्ता निकल गया। अब हम लोग जैसे यहाँ पे हर दिन तो आते नहीं हैं, जैसे हम लोग आते हैं देखते हैं कि ये गंदा पड़ा हुआ है तो हम लोग कंप्लेंट करते हैं।
हम्म।
कंप्लेंट करने के बाद पता नहीं वो लोग आएंगे कि नहीं आएंगे, फिर हम दोबारा नेक्स्ट टाइम आए घूमने के लिए यहाँ पे देखा तो फिर कंप्लेंट करते हैं।
ये सामने आयुर्वेदिक डिस्पेंसरी है जो के नाम के लिए आप आप देख सकते हो दरवाज़ा बंद है, जैसे भी है
अच्छा।
ये भी रेंट पे चलती है।
को है नहीं यहाँ पे।
हाँ,
अच्छा, ये रेंट पे चलते हैं?
हाँ हाँ, एक अपने गांव में घर है, उसी रेंट पे ले रहे गाँव से पार्षद साहब ने खुलवा रखी है, इसी में चलवाते हैं यहाँ।
जो काउंसलर साहब ने उसको मतलब रेंट पे उसको गवर्नमेंट से करवा के और वो वहाँ पे चालू करवा रखी है।
हाँ, ये भी कोई गवर्नमेंट की कोई जगह नहीं है, ये भी इसी
उस पर देखो हंसराज हंस जी का वो लगा हुआ है।
हाँ हाँ, वो तो।
हाँ ये बोर्ड लग रखे हैं सारे यहाँ।
हम्म हम्म।
और ये क्या मतलब अगर चौपाल बन जाए ना और सही रिपेयरिंग टाइम पे इसका और टाइम में काम होता रहे तो इसमें कोई दिक्कत नहीं चली जाएगी गाँव में, क्योंकि क्योंकि सबकी आर्थिक स्थिति एक से ऐसी होती नहीं।
हम्म।
शादी के लिए कोई बारात आती है तो इसको यूज में सभी कर सकते हैं, ऐसी कोई वो है नहीं है।
इसकी छत तो मैडम ऐसे खंडर हो रखी है कि ऊपर चढ़ जाए तो बंदा अंदर ही इसके गिर जाएगा।
जी जी जी। ये आप देख रहे थे Rasulpur गांव की एक झलक, जहां पर आपने देखा कि जो योजनाएं चली जाती हैं वो अक्सर कह सकते हैं कि किताबों में जाकर बंद हो जाती हैं। जहां पर सांसद आदर्श ग्राम योजना का भी जिक्र किया गया था, जिसे बने हुए काफ़ी टाइम हो गया। ये एक वही गांव है जिसे हंसराज हंस जी ने, जो कि सांसद हैं, गोद लिया था। तो यहाँ के हालात आप देख सकते हैं कि किस तरीके के हैं। जिस गांव को गोद लिया गया है, जिसके सांसद इतने जाने माने हैं, अगर उस गांव की ये स्थिति है तो बाकी के गांव की आप झलक या फिर आप कह सकते हैं कि खुद ही अनुमान लगा सकते हैं। तो ये आपको हम दिखा रहे थे यहाँ की ग्राउंड ज़ीरो से रिपोर्ट। आपकी क्या राय रहेगी वो आप लिख सकते हैं, और साथ में अगर आपके आसपास में भी कुछ ऐसी समस्याएं हैं तो वो हमें बता सकते हैं ताकि हम आप तक भी पहुँच पाएँ। और साथ ही में मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बेहद शुक्रिया। मैं रिया, कैमरा पर्सन राजा के साथ, Jhalko Delhi.